यह वाक्तों हम सब जानते हैं कि जब हम कोई भी नई बाइक, कार या अन्य किसी भी प्रकार की गाड़ी को खरीदते हैं तो उसके नमबर प्लेट पर एएफ लिखा होता है क्या आपको उस एएफ का मतलब पता है और वह वहाँ पर क्यों लगाया जाता है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल गजब का ग्यान और आज हम इसी एएफ का मतलब जानेंगे चलिए वीडियो शुरू करते हैं यह बात हम में से बहुत कम लोग जानते हैं कि गाड़ी नहीं हो या पुरानी प्रतेक बाहन को मोटर बाहन अधिनियम 1988 के तहट पंजिकरित होना चाहिए बिना किसी रेजिस्ट्रेशन नंबर के गाड़ी चलाना गैर कानूनी माना जाता है जब भी कोई गाड़ी दो पहिया, ती पहिया या चार पहिया आदी जब शोरूम से निकलती है तो उसको टेंपरेरी नंबर दिया जाता है उसी number plate पर AF लिखा जाता है AF का मतलब होता है applied for इसका मतलब यह है कि गाड़ी के मालिक ने गाड़ी के नए नमबर के लिए apply किया हुआ है और जब तक गाड़ी का परमाने नमबर नहीं मिल जाता तब तक उसको number plate पर AF या applied for लिखने की छूट दे दी जाती है आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज comment box में जरूर बताएं और ऐसी ही अनोखी अंजानी बातों को जनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वो वीडियो को लाइक करके दोस्तों में भी शियर करें चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्ते